नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं वो हो जाता है Environment का पार्ट नंबर सिक्स, ठीक है। इससे पहले जो हो जाते हैं पार्ट मैंने कितने प्रोवाइड कर रखे हैं, पांच पार्ट मैंने आपको प्रोवाइड कर रखे हैं। नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में रखा है प्लेलिस्ट का लिंक, वहां जाके देख सकते हो, या फिर हमारी साइट पर आप जा सकते हो W W W paper hacker dot in. जैसे ही आप वहां पर जाओगे तो आपको एक बटन मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा, बटन मिलेगा जिसपे लिखा हुआ होगा Environment, ठीक है। Environment के अंदर जैसे ही आप जाओगे तो वहां पर आपको क्या मिल जाएगा भाई, वहां पर आपको इसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी बिल्कुल इजीली, ठीक है। तो आपको ढूंढना नहीं पड़ेगी, तो आप हमारी साइट पर जाके देख सकते हो। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। जैसे कि आपको हमने बता रखा है, अगर आपको पीडीएफ चाहिए, ठीक है, अगर आपको पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ नोट्स चाहिए तो कहां मिलेगा, वो भी आपको Paper Hacker डॉट इन पर ही मिल जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। जैसे कि हम कौन सा देख रहे थे, हम यूनिट जो देख रहे थे, यूनिट जो देख रहे थे वो हो जाती है सेकंड, क्योंकि फर्स्ट यूनिट जो हो जाती है वो हमने कवर कर ली है। तो सेकंड यूनिट की ओर बढ़ते हैं और सेकंड यूनिट में हम नाइनटी टू तक क्वेश्चन हमने कर रखे हैं। अब हम क्या देखेंगे, 93 क्वेश्चन से आगे की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर बढ़ते हैं। जैसे कि आपके सामने क्वेश्चन रखा है 93, क्वेश्चन क्या रखा है इसको ध्यान से पढ़ना है और इसका मतलब भी समझते हुए चलना है, ठीक है। तो बात करते हैं 93 क्वेश्चन कह रहा है यह पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। ये आपको बताना है पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत कौन सा नहीं है, ये आपको यहां पर बताना है। तो बात करते हैं पुनर्, यहां पर पुनर् होगा, ठीक है, पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा। पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा कहते किसे हैं, पहली बात तो ये हमें याद होना चाहिए, है ना। पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा उसे कहते हैं जो, जो क्या हो, आ, पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा मतलब आ, नहीं है, है ना। पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा उसे कहते हैं जो जल्दी तैयार ना हो, मतलब जो जल्दी, है ना, कह सकते हैं जो जल्दी तैयार ना हो, ठीक है, तैयार ना हो। जैसे कि हम कह सकते हैं लकड़ी, लकड़ी क्या जल्दी तैयार हो जाती है? बिल्कुल नहीं, इसको समय लगता है 20 से 30 वर्ष का, है ना, ये तुरंत तो तैयार हो नहीं जाती, तो ये तो नहीं होने वाली। ये भी क्या है, ऊर्जा मतलब पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। बात करते हैं बायोगैस, बायोगैस को भी बहुत समय लगता है, है ना, ये भी नहीं रहने वाली है। और कोयला, कोयला तो एक ही बार उत्पादन होगा, दूसरा के नहीं होगा। जब ये पुनः उथल पुथल होगी पृथ्वी की, फिर कहीं कोयले का निर्माण होगा, तो ये भी जल्दी तैयार होने की चीज नहीं है। तो इस प्रकार से राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, ठीक है। तो यहां पर कह रहा है यह पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा के स्रोत नहीं है, तो ये सारे के सारे पुनर्नवीनीकृत ऊर्जा के स्रोत नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, भारत की ऊर्जा आवश्यकता में जीवाश्मी ईंधन के बाद योगदान करने वाला दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। तो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है ये आपको बताना है भारत, भारत की ऊर्जा की आवश्यकता में, ठीक है। पूछ क्या रहा है इसको भी ध्यान से आपको देखना है, ठीक है। पूछ रहा है भारत की जो ऊर्जा की आवश्यकता की बात हो रही है, इसमें जीवाश्म ईंधन के बाद दूसरा प्रयोग करने वाला कौन सा हो जाता है ये आपको बताना है ईंधन। तो सौर ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, जल ऊर्जा या फिर पवन ऊर्जा। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा भाई? जल ऊर्जा, क्योंकि ऊर्जा हम किससे प्राप्त कर सकते हैं? जीवाश्म ईंधन के अलावा। जैसे अपने हो जाते हैं जीवाश्म ईंधन कौन सा हो गया? कोयला हो गया। अभी वर्तमान में क्या क्या यूज कर रहे हैं हम? कोयला यूज कर रहे हैं, है ना, सर, मतलब ऊर्जा का उत्पादन करने के लिए। तो जब हमारा कोयला खत्म हो जाएगा, ठीक है, भंडार खत्म हो जाएगा, तो हम किसका प्रयोग करेंगे? फिर हम जल का यूज करेंगे। तो right answer option number C रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सी पारिस्थितिकी प्रणालियों में सबसे ज्यादा प्राथमिक उत्पादक होता है? तो सबसे ज्यादा प्राथमिक उत्पादक कौन होता है ये आपको यहां पर बताना है। जैसे कि एल्गल बेड और रीफ, फिर महासागर, महाद्वीपीय जलसीमा या फिर ज्वार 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 नदमुख। तो कौन सा राइट आंसर हमारा रहने वाला है? देखो यहां कह रहा है सबसे ज्यादा प्राथमिक उत्पादक, जो सबसे ज्यादा प्राथमिक उत्पादन होता है वो कहां होता है? महासागरों में होगा या फिर महाद्वीपीय जल सीमा में? देखो बात करते हैं एल्गल बेड और रीफ, इसमें तो होने वाला है नहीं, ठीक है, और ना ही ज्वार ज्वार नदमुख में होने वाला है। तो या तो महासागर में होगा या फिर आप महाद्वीपीय जल सीमा कह सकते हैं। तो बात करते हैं महाद्वीप जो होते हैं ना, द्वीपों के आस पड़ोस के स्थान, वहां पर सबसे ज्यादा प्राथमिक उत्पादन होता है। तो राइट आंसर होना चाहिए था ऑप्शन नंबर सी, महासागर भी नहीं रहने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वी पर अधिकतम तापमान कहां रिकॉर्ड होता है? जो पृथ्वी का अधिकतम तापमान होता है वो कहां रिकॉर्ड होता है ये आपको बताना है। भूमध्य रेखा पर, कर्क रेखा पर, मकर रेखा पर या फिर अंता उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र पर। तो मैंने आपको बता रखा है ये हमारी क्या होती है, पृथ्वी होती है, ठीक है। ये हमारी होती है भूमध्य रेखा, इसे हम विषुवत रेखा भी कहते हैं, ये वाली हो गई, ठीक है, ये वाली। और इसके ऊपर जो होती है साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री कहाँ, उत्तर की ओर, है ना, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की ओर जो होती है वो होती है कर्क रेखा। और साढ़े तेईस डिग्री कहां से, भूमध्य रेखा से, है ना, साढ़े तेईस डिग्री यह क्या होती है, दक्षिण की ओर। ये क्या होती है, दक्षिण की ओर, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं मकर रेखा। ये हो गई अपनी भूमध्य।
ठीक है, ये हो गई अपनी कर्क और ये हो गई अपनी मकर, ठीक है, कर्क मकर। कर्क कहाँ होती है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में, और मकर कहाँ होती है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में। अब यहाँ पर एक स्थान होता है भूमध्य रेखा के 10 डिग्री इधर की ओर और 10 डिग्री इधर की ओर, कितने? 10 डिग्री इधर और 10 डिग्री इधर। इसका जो क्षेत्र होता है, इसके बीच का क्षेत्र जो होता है उसे क्या कहते हैं? अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र कहा जाता है। और यहाँ का तापमान आपको पता है, जो भूमध्य रेखा है उस पर सबसे ज्यादा तापमान होता है। और उसके समीप का क्षेत्र दे रखा है कौन सा? अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र। तो इस क्षेत्र का जो तापमान होता है वो सबसे ज्यादा होता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है, देख सकता है कौन से वन लगभग प्राकृतिक अवस्था में हैं? कौन से जो वन हैं वो लगभग प्राकृतिक अवस्था में है? तो पहला देखा है मानसूनी वन, सवाना घास के मैदान, फिर रखा है तुम्हारा उदिच्छ जंगल या फिर भूमध्य रेखीय जंगल। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? देखो कह रहा है कौन से वन लगभग प्राकृतिक अवस्था में है। तो आपको पता है जो भूमध्य रेखा के समीप के जंगल जो होते हैं वो कैसे होते हैं? लगभग प्राकृतिक अवस्था में होते हैं, मतलब मनुष्य के द्वारा इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो right answer option number D होगा भूमध्य रेखा जंगल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, खाद्य श्रृंखला जिन प्रजातियों से शुरू होती है वह है। जो खाद्य श्रृंखला है जिन प्रजातियों से स्टार्ट होती है उसे क्या कहते हैं? उत्पादक, उपभोक्ता, परपोषी या फिर हो जाता है तुम्हारा हर्बीवोर। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है भाई? देखो आपको पता है कि सबसे पहले जो होती है खाद्य श्रृंखला को जिन प्रजातियों से शुरू होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं भाई उत्पादक, क्योंकि पहले क्या होते हैं? उत्पादक ही आते हैं। शुरू कहां से होती है? उत्पादक को। और उत्पादक को कौन खाता है? उपभोक्ता खाते हैं, है ना, प्रथम श्रेणी के। फिर जो मृतजीवी वगैरह होते हैं वो लोग खा लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से खाक जाल हमारा चलता रहता है, जो आपने हाई स्कूल इंटर में पढ़ा होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्व का सबसे अधिक चाय उत्पादक देश है। विश्व का सबसे अधिक चाय उत्पादक देश कौन सा है, ये आपको यहाँ पर चूज करना है। पहला चीन, रूस, भारत या पाकिस्तान। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो चाय उत्पादक में जो हमारा देश है वो क्या है? अग्रणी है। और सबसे ज्यादा चाय कहाँ होती है? असम में होती है। ठीक है भाई, कहाँ होती है? असम में सबसे ज्यादा चाय का उत्पादन होता है। तो right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हाइड्रिला सदस्य है। अगर यही कॉफी पूछ ले।
क्या पूछ ले भाई? कॉफी पूछ ले तो कहां होगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हाइड्रिला सदस्य है, हाइड्रिला सदस्य किसका है ये आपको यहां पर बताना है। रेत कृमक है, जल कृमक है, मरु कृमक है या फिर क्षारीय जल कृमक है। तो ये कहां होता है ये आपको बताना है। रेत कृमक मतलब रेत में पाया जाता है, बिल्कुल नहीं। मरु कृमक जो मरुभूमि होती है उसमें पाया जाता है, बिल्कुल नहीं। फिर क्षारीय जल कृमक क्या क्षार जल में पाया जाता है, बिल्कुल नहीं। कैसे में? जल कृमक होता है ये, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, समुद्री तली पर मिलने वाले पादप व जीव जंतु कहलाते हैं। जो समुद्र की तली होती है, ठीक है, उस पर मिलने वाले पादप तथा जीव जंतु क्या कहलाते हैं ये आपको बताना है। मछली, टेक्टोन्स, नेक्टोन्स, बेंथोस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, बिल्कुल बताइएगा। बिल्कुल नीचे है ना, डाउन की बात हो रहा है, बिल्कुल नीचे पादप और जीव जंतु रहते हैं, वह क्या कहलाते हैं? तो वह कहलाते हैं हमारे बेंथोस, ठीक है। ध्यान रखना, बहुत ही important question आता है बेंथोस। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से तिब्बतीय उच्च प्रदेशों में कौन सा पशु पाया जाता है? जो तिब्बतीय उच्च प्रदेश होते हैं उनमें कौन सा पशु पाया जाता है ये आपको बताना है। हिरण, शेर, गाय या फिर याक। तो आपको पता है हिरण बर्फीले जगह पे नहीं पाया जाता, ना ही शेर और ना ही गाय। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? याक हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन को काट के भी हम आंसर को ढूंढ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। रखा है गरीबों की इमारती लकड़ी है, जो गरीबों की इमारती लकड़ी है वह क्या कहलाती है? ठीक है, देवदार, साल, बांस या फिर सागवान। देखो सागवान बहुत ही महंगी है, साल भी महंगी लकड़ी है और देवदार भी कैसी है? महंगी लकड़ी है। मगर यहां पर गरीबों की बात कर रहा है तो गरीबों की इमारती लकड़ी कौन सी हो जाएगी? वह बांस हो जाएगी। Right answer option number C रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है कौन सा सागर अधिकतम लवणता वाला है? जो कौन सा सागर है जिसमें सबसे अधिक लवणता पाई जाती है? लाल सागर, भूमध्य सागर, वोरियंग सागर या फिर जापान सागर। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो बात करते हैं भारत का कौन सा सागर, सॉरी कौन सा सागर अधिकतम लवणता वाला है? तो इसमें सबसे अधिक लवणता पाई जाती है वो कैसा हो जाता है? वो अपना हो जाता है लाल सागर। क्या? लाल सागर। लाल सागर को लाल सागर ही क्यों कहा जाता है? ठीक है, लाल सागर को लाल सागर ही क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहां पर ट्राइकोडेस्मियम कौन सा होता है?
डेस्मियम, ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम, क्या? इरिथियम। तो ये आपको याद रखना है, ये आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा कि ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम नामक एक नील हरित शैवाल, ठीक है, नील हरित जो शैवाल होता है वो इसमें पाया जाता है, ठीक है। इसीलिए इस समुद्र का जो रंग होता है वो कैसा होता है, लाल होता है, ठीक है, और इसी कारण इसमें सबसे ज्यादा लवणता पाई जाती है। तो right answer option number A हो जाएगा और इसका नाम याद रखना है ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम, ठीक है। इसमें नील हरित शैवाल मिलता है जिसके कारण लाल सागर जो होता है उसे लाल कहा जाता है, मतलब ये लाल दिखाई देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है? भौतिक वातावरण का तत्व कौन सा नहीं है, ये आपको यहां पर चूज करना है। पहले देखा है खनिज पदार्थ, बस्तियां, भूमि का स्वरूप, मिट्टियां। तो भौतिक वातावरण में मिट्टियां भी आ जाएंगी, भूमि का स्वरूप भी आ जाएगा और खनिज पदार्थ भी आ जाएंगे, मगर बस्तियां भौतिक वातावरण के अंतर्गत नहीं आएंगी। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट बढ़ते हैं, विटामिन डी का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? तो विटामिन डी को क्या कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, है ना। रथ एक, रथ एक, रथ एक नहीं, रथ एक ट्रॉफी, है ना, रेटिनॉल, थायमीन, एस्कॉर्बिक एसिड और रुकिएगा थोड़ा सा रुकिएगा, हाँ तो हमारा कौन सा हो जाएगा इसका मतलब रथ एक ट्रॉफी, है ना, retinol, thiamine, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, है ना, और विटामिन के, ये होते हैं रथ एक trophy, retinol, thiamine, ascorbic acid और कैल्सीफेरॉल, इसको टेकोफेरॉल और, और के का होता है रथ एक ट्रॉफी, है ना। इस फी को देख लेना, इसका मुझे याद नहीं रहा है, ठीक है। और बात करते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा, के से हो जाएगा कैल्सीफेरॉल, ठीक है। तो विटामिन डी का जो नाम होता है, रासायनिक नाम, वो क्या होता है, कैल्सीफेरॉल होता है, ठीक है। कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल क्या होता है, विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है। तो यहां दे रखा है विटामिन डी का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा हो जाएगा, सूर्य का प्रकाश, मछली का तेल, सेब या फिर हो जाती हैं सब्जियां। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, विटामिन डी का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा सूर्य का प्रकाश। Right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सजीवों द्वारा सजीवों द्वारा दृश्य प्रकाश का उत्सर्जन कहलाता है। सजीवों द्वारा दृश्य प्रकाश मतलब देखने वाला प्रकाश की बात कर रहा है, ठीक है, का उत्सर्जन कहलाता है किसके द्वारा? सजीवों के द्वारा। जैसे कि जुगनू हमारा हो जाता है ना, जैसे कि क्या हो जाता है, जुगनू हो जाता है। जुगनू क्या करता है? सजीव है, मगर वो क्या करता है? दृश्य प्रकाश का उत्सर्जन करता है। तो रखा है उत्सर्जन क्या कहलाता है? पहला रखा है बियोयांसी, बिटुमिन, जैविक क्षेत्र या फिर जैविक प्रतिदीप्ति। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपना हो जाता है। तो बात करते हैं सजीवों द्वारा दृश्य प्रकाश का उत्सर्जन कहलाता है जैविक प्रतिदीप्ति, ठीक है, right answer option number D हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दे रखा है निम्न में से नवीनीकरणीय संपदा कौन सी है? नवी सॉरी अनवीनीकरणीय की बात कर रहा है यहाँ पर, क्या कह रहा है? अनवीनीकरणीय की बात कर रहा है। जैसे नवीनीकरणीय देखा था जो जल्दी उत्पन्न हो जाए, है ना, जो जल्दी, जो जल्दी उत्पन्न हो जाए, ठीक है, जो जल्दी उत्पन्न हो जाए उसे क्या कहते हैं? नवीनीकृत, ठीक है। और जो जल्दी उत्पन्न ना हो उसे क्या कहेंगे? अनवीनीकरणीय संपदा, ठीक है, या अनवीनीकरणीय ऊर्जा। ऊर्जा होगी तो ऊर्जा, संपदा होगी तो संपदा। तो यहां देखा है अनवीनीकरणीय संपदा कौन सी है जो जल्दी उत्पन्न ना हो, है ना, तो वही हो जाती है अनवीनीकरणीय संपदा। तो यहां देखा है पेट्रोलियम पदार्थ, जंतु, जंगल या फिर इनमें से सभी। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? देखो बात करते हैं जंतु जल्दी उत्पन्न हो जाते हैं, है ना, इन्हें हम उत्पन्न कर सकते हैं जल्दी, जंगल को भी उत्पन्न कर सकते हैं जल्दी, और पेट्रोलियम पदार्थ ये हम नहीं कर सकते क्योंकि ये एक जीवाश्म पदार्थ हो जाता है, ठीक है, इसका सीमित भंडार है, ये खत्म हो जाएगा, ये जल्दी उत्पन्न नहीं होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है एक पारिस्थितिक तंत्र में अजैविक घटक है। एक पारिस्थितिक तंत्र जो होता है उसमें अजैविक घटक बताना है। जैविक घटक हमने आपको बता रखे कौन से होते हैं, जिनमें carbon hydrogen, carbon hydrogen sorry carbohydrate, protein और वसा पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? जैविक। और जिसमें ये नहीं पाए जाते उन्हें क्या कहते हैं? अजैविक। जैसे ऊर्जा प्रवाह, पदार्थों का चक्रीकरण, उपभोक्ता, यह रखा है ऊर्जा प्रवाह तथा पदार्थों का चक्रीकरण। तो अजैविक घटक आपको बताना है। ऊर्जा का प्रवाह ये भी अजैविक घटक है और पदार्थों का चक्रीकरण ये भी एक अजैविक घटक हो जाता है। और जो उपभोक्ता होते हैं उसमें क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, तो ये नहीं होंगे। तो अजैविक घटक कौन से आते हैं? ऊर्जा का प्रवाह तथा पदार्थ का चक्रीकरण, दोनों की दोनों हमारे क्या हो जाएंगे?
अजैविक घटक हो जाएंगे। तो right answer option number D हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है तुम्हारा बर्मी कल्चर किसके लिए लाभदायक है? जो बर्मी कल्चर होता है वो किसके लिए लाभदायक है? जैसे आपने देखे होंगे किसानों के खेतों जो होते हैं उनमें केचुए छोड़े जाते हैं, है ना, जो क्या करते हैं बर्मी कंपोस्ट खाद बनाते हैं। तो यहां देखा है बर्मी जो कल्चर है किसके लिए लाभदायक है? किसानों के लिए, डॉक्टरों के लिए, शिक्षकों के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पता होगा आपको जो बर्मी कल्चर होता है वो किसके लिए लाभदायक है? ये किसानों के लिए लाभदायक होता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अपघटक में सम्मिलित करते हैं। जो अपघटक होते हैं उनमें किसे सम्मिलित करते हैं? उत्पादक जो जंगल होते हैं, प्रथम उपभोक्ता जो जंगलों को खाते हैं, है ना, पेड़ पौधों को खाते हैं, द्वितीय उपभोक्ता जो किन्हें खाते हैं, जो प्रथम उपभोक्ता होते हैं उनको खाते हैं, और जो लास्ट में अपने बचते हैं कौन? अपघटन करता, है ना, वह किन्हें खाते हैं? वह इन तीनों को खाते हैं। कौन? अपघटन करता। तो कह रहे अपघटक में सम्मिलित करते हैं किसके लिए? जीवाणु, कवक, कृमि या फिर पशु। तो आप किसे करेंगे यहां आपको बताना है, ठीक है, बताइएगा। तो आपको पता है जो अपने अपघटन करता होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? कृमि कहते हैं। तो right answer option number C हो जाएगा, कृमि को हम सम्मिलित करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसको देखना है आपके लिए इसका आंसर क्या रहने वाला है। क्वेश्चन दे रखा है पारिस्थितिक तंत्र को निम्नलिखित में से किसके द्वारा संरक्षित किया जा सकता है? जो पारिस्थितिक तंत्र होता है उसको निम्नलिखित में से किसके द्वारा संरक्षित किया जा सकता है? पहला राष्ट्रीय पार्क, वन्यजीव अभ्यारण्य, बायोस्फीयर रिजर्व या फिर जर्म प्लाज्म बैंक। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो पारिस्थितिक तंत्र जो अपना होता है, है ना, उसको हम किसके द्वारा संरक्षित रखेंगे? राष्ट्रीय पार्कों के द्वारा, वन्यजीव अभ्यारण्य के द्वारा, बायोस्फीयर रिजर्व के द्वारा या फिर जर्म प्लाज्म के द्वारा। तो उसे रखेंगे हम संरक्षित बायोस्फीयर रिजर्व के द्वारा। तो right answer option number C हो जाएगा। बहुत important question. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विश्व में कृषि कार्य सर्वाधिक होता है। जो विश्व है उसमें कृषि कार्य सर्वाधिक होता है, कहाँ होता है? नदी घाटी में, सागरीय तटों में या फिर गिरिपादों में, पठारी भागों में। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो आपको पता है सर्वाधिक कृषि कार्य जो होता है वो कहाँ होता है? जहां पर जल की पर्याप्त मात्रा हो, है ना, जहां पर जल की पर्याप्त मात्रा हो। तो सागरीय तटों में नहीं, वहां पर सुनामी वगैरह आ जाती हैं, है ना, तो यहां तो प्रॉब्लम होगी, तो यहां तो लोग नहीं करेंगे। सबसे ज्यादा कहां करेंगे? नदी घाटी में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट रखा है, इसको पृथ्वी के फेफड़े की संज्ञा दी गई है।
पृथ्वी के फेफड़े किसे कहा जाता है? तो आपको पता है पृथ्वी पर ऑक्सीजन की मात्रा सबसे, ऑक्सीजन की मात्रा कहां से आती है भाई? ऑक्सीजन की मात्रा आती है पेड़ों से। कहां से आती है? पेड़ों से। तो पृथ्वी का फेफड़ा किसे कहेंगे? वन को, पहाड़ियों को, खेत को या फिर उद्योग को? तो उद्योग से तो क्या निकलती है? NO2, SO2, sulphur dioxide और नाइट्रो, नाइट्रोस ऑक्साइड, ये क्या होती हैं? हानिकारक होती हैं, तो ये तो नहीं होगा, ना ही पहाड़ियों से होगा और ना ही खेतों से। तो पृथ्वी का फेफड़े किसे कहेंगे भाई? O2 हमें सबसे ज्यादा कहां से प्राप्त होती है? वृक्षों से, पेड़ों से, तो वो राइट आंसर हो जाएगा वन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दुनिया का सबसे समृद्ध पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? सबसे समृद्ध है ना, कौन सा हो जाता है? धरती, तालाब, नदी या फिर समुद्र। तो यहां राइट आंसर हमारा क्या होगा? सबसे समृद्ध शक्तिशाली पारितंत्र कौन सा है? हमने पहले भी दे रखा है कि सबसे बड़ा पारितंत्र किसे कहते हैं, उसको ही हो जाएगा, मतलब मतलब एक ही है, सबसे बड़ा पारितंत्र या फिर समृद्ध पारितंत्र, तो वो अपना हो जाएगा समुद्र, ये हमने देख रखा है। आगे बढ़ते हैं। पादपों, जीव जंतुओं तथा मिट्टियों के सामूहिक स्वरूप को कहते हैं। जो इनका सामूहिक स्वरूप होता है, समूह में जो होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? समुदाय, समूह, परिवार या फिर जीवोम। पादपों, बहुत सारे पादप इकट्ठे हों, जीव जंतुओं, बहुत सारे जीव जंतु समूह में रहते हों, और मिट्टियां या ये मिट्टियां आपको समूह में देखने को मिले तो इसे क्या कहते हैं? समुदाय कहते हैं। बिल्कुल नहीं, ना ही हम समूह कहेंगे, ना ही कहेंगे परिवार, इसे कहेंगे जीवोम, क्योंकि यहां पर एक जाति की बात हो रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखा है जीव जंतु खाद्य श्रृंखला में है। जो जीव जंतु हैं वह खाद्य श्रृंखला में है। किस खाद्य श्रृंखला में है? प्रथम पोषक पोषण स्तर, अंतिम पोषण स्तर, द्वितीय पोषण स्तर या फिर मध्य पोषण स्तर। राइट आंसर हमारा क्या होगा? जो जीव जंतु होते हैं, है ना, जीव जंतु होते हैं वो किसमें आते हैं? द्वितीयक पोषक स्तर में आते हैं। पोषक स्तर में मांसाहारी सभी लोग यहां पर आ जाएंगे, ठीक है, सिर्फ पादपों को छोड़कर। तो right answer option number C हो जाएगा, द्वितीय पोषक स्तर में यह आते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं। पारितांत्रिक, सॉरी, पारितांत्रिक आतंकवादी पेड़ है। जो पारितांत्रिक आतंकवादी पेड़ है वह कौन सा है आपको बताना है, ठीक है। पहला दे रखा है महोगनी, बबूल, यूकेलिप्टस या फिर नीम। तो पारितांत्रिक, पारितांत्रिक आतंकवादी पेड़ क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जल की मात्रा को, जल की मात्रा को बहुत ज्यादा, है ना, बहुत ज्यादा क्या करता है, बाष्पीकृत करता है। क्या करता है भाई? बाष्पीकृत करता है, क्योंकि जमीन की जो पानी होता है, जमीन में पानी जो उपस्थित है, ठीक है, वो क्या करता है, केशिका तो पानी को ये लेकर और ये जल बाष्प में सबसे ज्यादा, है ना, जल वाष्प इसकी बना देता है, मतलब पत्तियों के द्वारा उसे उड़ा देता है। तो इसीलिए इसे पारिस्थितिक पाइतन, पारिस्थितिक आतंकवादी पेड़ कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस जो होता है वो जल की सबसे ज्यादा मात्रा के लिए वाष्प के रूप में उड़ा देता है, ठीक है, कह सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर दे रखा है कि सर्वाधिक प्राथमिक उत्पादकता उत्पादकता इस बायोम में पाई जाती है। किस बायोम में पाई जाती है ये आपको बताना है, ठीक है। सर्वाधिक प्राथमिक उत्पादकता किस बायोम में पाई जाती है? पहला दे रखा है मानसून बायोम, उष्णकटिबंधीय वन, मरुस्थल या फिर टेगा। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? देखो बात करते हैं सर्वाधिक प्राथमिक उत्पादकता। सर्वाधिक प्राथमिक उत्पादकता जो होती है वो किस बायोम में पाई जाएगी? जहां पर उष्णकटिबंधीय वन होंगे, है ना। तो right answer option number B हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सबसे कम जैव विविधता और जैव भार पाया जाता है। सबसे कम जैव विविधता और जैव भार पाया जाता है, वह कहां पाया जाएगा ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। देखो बात करते हैं यहां पर कौन सा राइट होगा। सबसे कम की बात कर रहा है ना, सबसे कम जैव विविधता और जैव भार पाया जाता है, तो वह पाया जाएगा अपने वनों में, वनों में तो नहीं पाया जाएगा। टैगा, टैगा में नहीं पाया जाएगा, ना ही घास के मैदान में, ठीक है। तो ये जो पाया जाएगा वह पाया जाएगा अपने टुड्रा में। कहां पर? टुड्रा में। टुड्रा मतलब क्या हो जाएगा? ये हो जाएगी बंजर भूमि। क्या रहने वाली है भाई? ये बंजर भूमि अपनी होती है, ठीक है, ये भी आपको याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट बढ़ता है एक निश्चित स्थान जहां कोई जीव रहता है। एक निश्चित स्थान आपको बताना है जहां पर कोई जीव रहता है, जैसे कि पारितंत्र, आवास स्थान, जनसंख्या या फिर समुदाय। एक निश्चित स्थान जहां कोई जीव रहता है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहते हैं भाई पारितंत्र। Right answer option number A हो जाएगा। बिल्कुल इजी था ये तो। आगे देखते हैं नेक्स्ट रखा है वह जो पोषण के लिए मृत जीवों पर निर्भर करते हैं कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जो मृत जीवों को खाकर ऊर्जा को मुक्त करते हैं। तो पहले हो जाते हैं परजीवी, मृतोपजीवी, यह दे रखा है तुम्हारा अविकल्पी परजीवी या विश्व जनीन। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो मृत जीवों पर निर्भर करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें मृतोपजीवी कहते हैं। नाम में छुपा हुआ होगा। Right answer option number B. ठीक है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट रखा है कौन सा अधिक स्थायी है? कौन सा अधिक स्थायी है? एक जगह स्थिर रहे, खाग श्रृंखला, खाग चक्र, खाग जाल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहां राइट आंसर हमारा क्या होगा? खाग श्रृंखला की बात करते हैं, ये उल्टा सीधा हो सकता है, ठीक है, ये स्थायी नहीं होता क्योंकि मनुष्य कुछ लोग क्या होते हैं, मनुष्य शाकाहारी होते हैं सिर्फ, और कुछ मनुष्य क्या होते हैं, मांसाहारी, तो इसलिए स्थायी नहीं होता है। ठीक है, बात करते हैं खाग चक्र की। खाग चक्र भी स्थायी नहीं होता है। खाग जाल की बात करते हैं तो ये स्थायी होता है। तो right answer option number C हो जाएगा। याद रखना है कौन सा अधिक स्थायी है, तो वह हो जाता है अपना खाग जाल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है पारिस्थितिकी तंत्र पिरामिड में उच्चतम स्तर क्या है? पारिस्थितिकी तंत्र पिरामिड जो है उसमें उच्चतम स्तर किसका है, ये आपको यहां पर बताना है। पहला दे रखा है प्राथमिक उपभोक्ता, उत्पादक, अपघटक या फिर शाकाहारी। तो उच्चतम पूछ रखा है, निम्नतम अगर पूछता तो कौन हो जाता? तो हो जाते हमारे उत्पादक। मगर दे रखा है उच्चतम तो कौन हो जाएंगे? वह हो जाएंगे अपघटक। Right answer option number C हो जाएगा अपना, जिसे कहते हैं मृतोपजीवी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखा है बेजीवित प्राणी जो केवल मांस खाते हैं क्या कहलाते हैं? उत्पादक, मांसाहारी, सर्वाहारी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मांस खाते हैं तो क्या कहेंगे? उन्हें कहेंगे मांसाहारी। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है शब्द पारिस्थितिक तंत्र का सर्व सर्वप्रथम प्रयोग किया। पारिस्थितिक तंत्र का सर्व सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है अपना, ठीक है, याद करना इसके लिए। न्यूटन ने, लेवोसियस ने या फिर ओडम ने या टेंसले ने, ये हमने पहले भी देख रखा है क्वेश्चन। तो पारिस्थितिक तंत्र का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? टेंसले ने किया था। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। दे रखा है हरित क्रांति संबंधित है। हरित क्रांति किससे संबंधित है ये आपको यहां पर बताना है। तो हरित क्रांति की स्थापना कब हुई थी ये भी आपको याद होनी चाहिए। शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ सड़सठ में। ये डेट भी आपसे पूछ सकता है अगर हरित क्रांति की बात यहां पर हुई है तब, ठीक है। तो हरित क्रांति के जनक भी पूछ सकता है। हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो हरित क्रांति के जनक हो आते हैं कौन? स्वामीनाथन। कौन हो जाएंगे भाई? स्वामीनाथन जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे हरित क्रांति के जन्मदाता। किसके? भारत के, ठीक है। भारत की हरित क्रांति के जन्मदाता कौन थे? स्वामीनाथन हो जाते हैं। वेरी important question है। हरित क्रांति की जब बात हुई है तो यहां से क्वेश्चन बन सकते हैं कि इसकी स्थापना नींव कब पड़ी थी? उन्नीस सौ सड़सठ में। इस क्रांति के जनक कौन है भारत में? तो वो हो जाते हैं स्वामीनाथन। और संबंधित है तो किससे है? दुग्ध उत्पादन से, ऊर्जा उत्पादन से, भोजन एवं सब्जियों के उत्पादन से, या फिर हरे रंगों के उत्पादन से। तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भोजन एवं सब्जियों के उत्पादन से। और सबसे ज्यादा मान्यता किसे मिली थी? गेहूं को दी गई थी यहाँ पर, ठीक है। तो ये भी आपको याद होना चाहिए। तो सारे के सारे यहाँ पर बता दिए फैक्ट, क्वेश्चन पूछेगा तो यहीं से बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। समुदायों के बीच विविधता कहलाती है। जो समुदाय होते हैं उनके बीच जो विविधता होती है वह क्या कहलाती है? पहला अल्फा विविधता, बीटा विविधता, गामा विविधता, या फिर जैव विविधता। ये तो बिल्कुल इजी हो जाता है ना, ये तो बिल्कुल इजी हो जाता है कि हाँ भाई जैव विविधता पाई जाती होगी। Right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है तुम्हारा एरोसॉल है। एरोसॉल है क्या, ये आपको यहां पर बताना है। वेरी important question है भाई। बात करते हैं हवा में निलंबित छोटे ठोस कण, हवा में निलंबित छोटे द्रव्य कण, वातावरण में धुएं के तैरते कण, या हवा में निलंबित छोटे ठोस अथवा द्रव्य कण। तो यहां पर बताना है कौन सा राइट होगा, एरोसॉल, ठीक है। एयर माने क्या हो गई? हवा, तो हवा तो सभी में दे रखा है, यहां वातावरण है कैंसिल, यहां भी हवा, ठीक है। बात करते हैं आगे देखते हैं, हवा में निलंबित छोटे ठोस कण होंगे, बिल्कुल नहीं। हवा में निलंबित छोटे द्रव्य कण होंगे, ये भी नहीं होगा राइट। तो हवा में निलंबित छोटे ठोस कैसे होने चाहिए? छोटे ठोस अथवा द्रव्य कण होंगे, ठीक है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। एरोसोल किसे कहते हैं? हवा में निलंबित छोटे ठोस तथा द्रव्य कण। Right answer option number D हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन रखा है पौधों में, पौधों के लिए सबसे सहायक बास कौन सा है? पौधों के लिए सबसे सहायक जो बास होता है, रहने का स्थान है, उगने का स्थान है, वह कौन सा है, ये आपको बताना है। पारिस्थितिकीय तंत्र, पारिस्थितिक बास, पारिस्थितिकीय प्रकार, पारिस्थितिकीय नाइच। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अपना पारिस्थितिक बास, क्योंकि बास दे रखा है तो बास की ओर ही हम जाएंगे, ठीक है, रहने के स्थान की ओर ही हम जाएंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत की राष्ट्रीय नदी है, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है, ये आपको यहां पर बताना है। तो भारत की राष्ट्रीय नदी की बात आई तो इसकी लंबाई कितनी है? पच्चीस सौ दस।
सॉरी 2510 किलोमीटर लंबी है। कौन सी है अभी अपनी? वो हो जाती है गंगा, है ना। गंगा को क्या कहते हैं? राष्ट्रीय नदी कहते हैं। इसकी लंबाई वैसे तो 2525 होती है, कितनी? 2525, मगर यहाँ पर विकिपीडिया पे आप सर्च करोगे तो 2510 आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। वैसे 2525 के में है, 2525 ही है, ठीक है, गंगा की लंबाई, मगर आप 2510 और 2525 दोनों को याद रखना है, ठीक है। दोनों यहाँ पर सही हो सकती हैं, 2510 भी देखने को मिल सकता है और 2525 भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। अगर यूपी स्पेशल आप उठाओगे तो 2525 देखने को मिलेगी, अगर आप कोई विकिपीडिया या कोई साइट पर देखोगे तो आपको 2510 देखने को मिलेगी। तो दोनों राइट होंगी, जिस ओर जा सकते हो, जो आपको ऑप्शन मिले वो लगा देना, ठीक है। ज्यादातर आप विकिपीडिया पर देख रखा है तो आप कहां जाएंगे? 2510 की ओर जाएंगे। तो गंगा की लंबाई कितनी? 2525 या फिर 2510। अब दे रखा है भारत का राष्ट्र नदी कौन सी हो जाएगी? गंगा हो जाएगी। अब भारत में तो इसे क्या कहते हैं? गंगा कहते हैं, मगर बांग्लादेश में इसे क्या कहा जाता है? बांग्लादेश में जब ये भारत से होती हुई कहां जाती है? बांग्लादेश में प्रवेश करती है, तो बांग्लादेश में इसे क्या कहते हैं? पद्मा कहा जाता है, ठीक है। तो right answer option number C हो जाएगा, और ये गंगोत्री हिमनद से निकलती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है भारत का यह क्षेत्र दोआब के नाम से चर्चित है। तो दोआब के नाम से कौन सा चर्चित है ये आपको बताना है। कश्मीर, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश या फिर ये सभी। तो दोआब के नाम से कौन सा प्रसिद्ध है, ठीक है, क्षेत्र, तो याद रखना है दोआब के नाम से कौन सा प्रसिद्ध है? अपना उत्तर प्रदेश प्रसिद्ध है, ठीक है। भारत का वह क्षेत्र जो दोआब के नाम से चर्चित है तो वो कौन सा हो जाता है भाई? उत्तर प्रदेश अपना हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है यह एक शाकाहारी जानवर है। बाघ, शेर, बंदर, इनमें से कोई नहीं। बाघ शाकाहारी है? बिल्कुल नहीं, ना ही है शेर। बंदर क्या है? एक शाकाहारी है, ठीक है, जो कि उत्पादकों को खाता है, है ना। तो right answer option number C. आगे बढ़ते हैं, अंतः प्रजनन वाले जीवों के समूह को कहते हैं। जो अंतः प्रजनन करते हैं, शरीर के अंदर जो प्रजनन करते हैं, उन जीवों को क्या कहते हैं वह आपको बताना है। परिवार, समुदाय, प्रजाति या फिर इनमें से कोई नहीं। जो अंतः प्रजनन करते हैं उन जीवों को क्या कहा जाता है? तो उन्हें प्रजाति कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे देखते हैं, बर्फ का घनत्व जल में कम होता है, सॉरी बर्फ का घनत्व जल से कम होता है। कभी कभी सत्य है या फिर कभी कभी असत्य है, सत्य है या फिर असत्य है। तो आपको पता है बर्फ का जो घनत्व होता है वो जल से कम होता है, ये बात बिल्कुल सही है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि अगर आप कम जल होगा बर्फ के रूप में कन्वर्ट करोगे तो इसका आकार क्या होता है? बढ़ जाता है। और ये क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि इसके जो कण होते हैं, जल के जो कण होते हैं वो क्या हो जाते हैं? दूर दूर हो जाते हैं, है ना। जमने से क्या हो जाते हैं? दूर दूर हो जाते हैं। जल के कण दूर दूर होने से इसका आकार क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, ठीक है।
और जब जल के कण दूर दूर हो जाएंगे तो इसका घनत्व क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, है ना, ऑफकोर्सली कम हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? ये बात सत्य है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तीन प्राइमरी मिट्टी में मैक्रोन्यूट्रिएंट हैं। जो तीन प्राइमरी मिट्टी होती है उसमें मैक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं, कौन कौन से होते हैं ये बताना है। कार्बन, ऑक्सीजन तथा जल, कॉपर, कैडमियम तथा कार्बन, पोटेशियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन, या अपना हो जाता है बोरोन, जिंक, मैग्नीज। तो आपको पता है तीन प्राइमरी मिट्टी के मैक्रो मैक्रोन्यूट्रिएंट हैं, तो कौन से हैं? प्राइमरी की बात कर रहा है, तो पहला पोटेशियम, फास्फोरस और nitrogen. Right answer option number C होगा। वेरी वेरी important question होता है अभी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है अपना, मृदा में एफी लोहा तथा एल एल्यूमिनियम से भरपूर हो, उसमें लीचिंग हो होती है, कौन सी मृदा होती है वह बताना है, जिसमें एफी लोहा और एल एल्यूमिनियम हो। लेटेराइट, लोम, ब्लूवियल या फिर दोनों ए और वी। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला, ध्यान से देखना है, जहां पर एफी लोहा और एल्यूमिनियम पाया जाता है और लीचिंग हो उसमें, उसे कहते हैं लेटेराइट, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Very very important question है, हंड्रेड परसेंट क्या है आने की संभावना एग्जाम में। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखा है कौन सा पानी पौधों के लिए उपलब्ध होता है? तो पौधों के लिए उपलब्ध कौन सा पानी होता है? बहता हुआ पानी, केशिकीय पानी, गुरुत्वीय पानी या फिर रसायन संबंधी पानी। तो वह हो जाता है अपना राइट आंसर पौधों के लिए उपयोगी। तो मैंने बता रखा है केशिकीय पानी होता है। पृथ्वी के अंदर जो गुरुत्वाकर्षण जल से बचा हुआ जल होता है उसे क्या कहते हैं? केशिकीय जल कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? केशिकीय जल। गुरुत्व जल किसे कहते हैं? जो पृथ्वी का, क्योंकि ये पृथ्वी है, यहां पर क्या है? केंद्र, यहां पर पृथ्वी की नीचे की ओर क्या करती है? गुरुत्वाकर्षण बल लगाती है, तो जो नीचे की ओर चला जाता है वो क्या होता है? गुरुत्व बल। और जो ऊपर परत में बच जाता है, ऊपर जो परत होती है जहां पर पौधों की जड़ें जाती हैं और जहां पर जो जल बच जाता है सेम, ठीक है, जो शेष जो जल बच जाता है उसे क्या कहते हैं? केशिकीय जल कहते हैं। उसी को ही पौधे क्या करते हैं? अपनी ग्रोथ में सहायक लेते हैं, ठीक है। Right answer option number B हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, दे रखा है समुद्र पारिस्थितिकी तंत्र में मुख्य प्रोड्यूसर है। जो समुद्र है पारिस्थितिकी तंत्र में मुख्य प्रोड्यूसर है, तो कौन सा है वो आपको बताना है। पहला दे रखा है जुप्लेक, जुप्लेक्टॉन, फाइटोप्लैंक्टन, ब्लू ग्रीन एल्गी या फिर रेड एल्गी। तो समुद्र पारिस्थितिक तंत्र में मुख्य प्रोड्यूसर कौन सा हो जाता है वह आपको यहाँ पर बताना है। तो कौन सा हो जाएगा? फाइटोप्लैंक्टन। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Very very important important हो जाता है भाई, इसको आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। मुख्य प्रोड्यूसर कौन सा हो जाएगा? फाइटोप्लैंक्टन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मिट्टी बनने के प्रोसेस को कहते हैं। जो मिट्टी बनने का जो प्रोसेस है उसे क्या कहते हैं आपको बताना है। फिनोलॉजी, पेलोनिक, पेलोजिक या पीजोजेनेसिस या अपना हो जाता है प्रेडेशन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? मिट्टी बनने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? तो वह हो जाता है पीजोजेनेसिस। राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देख लेना भी एक बार से याद कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जेट्रोफा। यहाँ पर त्रोफा नहीं होगा, जेट्रोफा होगा। जेट्रोफा कुकरकस है, ठीक है। जेफ जेट्रोफा जो कुकरबिटेसी पुल का जो पौधा है, ठीक है, वो है क्या, ये आपको बताना है। बायो रेमिडिएशन पौधा या फिर प्रदूषण संकेतिक पौधा, वायु ईंधन पौधा या फिर हाइड्रोफाइट पौधा। तो आपको पता है जेट्रोफा जो होता है उसके क्या होता है भाई, डीजल का पौधा हो जाता है, तो इसे कहते हैं बायो ईंधन पौधा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपना। नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो आपने देखे होंगे जगह पे जगह जो डीजल वाले पौधे लगाए गए थे वो जेट्रोफा के ही पौधे थे, ठीक है। उसके बीज से क्या निकालते हैं, ईंधन, पेट्रोल मतलब डीजल, ठीक है। आगे देखते हैं, देखा है तुम्हारा mountain, mountain सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भारत में कहां है? वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है अभी अपना। तो माउंटेन सब ट्रॉपिकल जो फॉरेस्ट है वो भारत में कहां पर है, ये आपको बताना है। नीलगिरी, असोम, पश्चिमी घाट या फिर जम्मू। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो इसका जो हो जाएगा वो पश्चिमी घाट हो जाएगा। कहां हो जाएगा भाई? वो अपना पश्चिमी घाट रहने वाला है। तो माउंटेन सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट कहां पर है? तो ये पश्चिमी घाट में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट बढ़ते हैं, खाद्य श्रृंखला आरंभ होती है। जो खाद्य श्रृंखला है वो कब आरंभ होती है, कहां से आरंभ होती है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण से, विघटन से, प्रकाश संश्लेषण से या फिर श्वसन क्रिया से। तो खाद्य श्रृंखला आरंभ होती है, आपको पता है कहां से होती है भाई? प्रकाश संश्लेषण से आरंभ होती है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में क्या होते हैं, पौधे अपना भोजन बनाते हैं पर्णहरिम की सहायता से, है ना, वही हमारा स्थित हो जाएगा। किसमें करते हैं? कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट करते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बढ़ते हैं, पेरियार रिजर्व किस प्रदेश में है? जो पेरियार है वह रिजर्व किस प्रदेश में है आपको बताना है। केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश।
तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाए, कैसे याद करें? यहाँ पर पेरियार, यहाँ पर कोई यार समझ लीजिएगा, या कह सकते हैं दोस्त, है ना, दोस्त या यार, ठीक है। तो कहाँ जाएंगे भाई, दोस्त से या फिर यार से कहाँ जा रहे हैं, मिलने, मतलब तमिल मिल, है ना, मिलने जा रहे हैं, याद रहेगा। तो पेरियार रिजर्व किस प्रदेश में है, तमिलनाडु में स्थित हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रखा है भारत के किस प्रांत का वन क्षेत्र प्रतिशत सबसे अधिक है? तो भारत के किस प्रांत की बात हो रही है, किस प्रांत का जो वन क्षेत्र है वो सबसे अधिक है? आंध्र प्रदेश, पंजाब, अरुणाचल प्रदेश या फिर राजस्थान। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? यहां पर अगर मध्य प्रदेश दे रखा होता, एमपी दे रखा होता, ठीक है, तो हमारा एमपी राइट हो जाता। सॉरी, प्रांत वन क्षेत्र की बात कर रहा है, हाँ ठीक है, यहां पर ये नहीं होगा, यहां पर ये नहीं होगा। तो क्या भारत में प्रांत वन क्षेत्र प्रतिशत, प्रतिशत की बात कर रहा है, सबसे अधिक है, तो वो कहां हो जाएगा? वो अपना हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। कहां पर? अरुणाचल प्रदेश में। प्रतिशत के हिसाब से देखेंगे तो सबसे ज्यादा कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थान, सॉरी स्थानांतरित खेती होती है? यही बात करते सबसे ज्यादा वन किस राज्य में है, ज्यादा वन क्षेत्रफल की बात करते तब, ठीक है, तो किस राज्य में है? तो अपना हो जाता है एमपी, मध्य प्रदेश में ज्यादा वन क्षेत्रफल की बात करते तब, ठीक है, क्योंकि यहां पर 33% पे वन है जितना कि चाहिए, ठीक है, 33% पे वन है। मगर बात करते हैं क्षेत्र के हिसाब से परसेंटेज किसमें ज्यादा है, तो अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। दोनों क्वेश्चन में डिफरेंट आपको देख लेना है। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थानांतरित खेती होती है? स्थानांतरित मतलब स्थानांतरित खेती कहते किसे हैं, पहले आपको यह याद होना चाहिए। स्थानांतरित खेती उसे कहते हैं जैसे कि हमने कोई क्षेत्र लिया, ठीक है, कोई टुकड़ा लिया खेती करने के लिए, यहां पर हम खेती करते रहे, ठीक है, खेती करते रहे, इसकी जो उपजाऊ होती है ना, जो उपजाऊता होती है उस एक खेती के लिए, मतलब कोई भी एक प्रकार की खेती के लिए वह क्या होती है, उपजाऊ नहीं रहती है। एक समय वह आता है तब इस जो खेत है इसे खाली छोड़ दिया जाता है, इस खेत को क्या कर दिया जाता है, खाली छोड़ दिया जाता है, और यहां पर खेती ना कर कर कहीं दूसरी जगह खेती की जाती है और यहां पर कुछ और कुछ और फसल को, है ना, कोई दूसरी फसल को यहां पर पैदा किया जाता है, और जो फसल होती है जो इसमें पैदा कर रहे थे उस फसल को यहां ना कर कर दूसरे खेत में पैदा की जाती है, तो इसे कहते हैं स्थानांतरित खेती। तो निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थानांतरित खेती होती है? उत्तर प्रदेश, केरल, नागालैंड, बिहार। तो वह अपना हो जाती है नागालैंड में। कहां पर? नागालैंड में स्थानांतरित खेती होती है। Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, विश्व में कृषि कार्य सर्वाधिक होता है। जो विश्व में कृषि कार्य सर्वाधिक कहां होता है? नदी घाटियों में, गिरपादों में, सागर तटीय क्षेत्रों में या फिर पठारी क्षेत्रों में। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा?
देखो इसको, इस क्वेश्चन को हमने पहले भी देखा, अभी इसी वीडियो में देखा है कि नदी क्षेत्रों में जो होता है वो कृषि कार्य सर्वाधिक होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट रखा है, नेक्स्ट दे रखा है भारतीय गांवों में ऊर्जा का प्रचलित स्रोत है। जो भारतीय गांव है उसमें ऊर्जा का प्रचलित स्रोत कौन सा है, वो आपको बताना है। बिजली, कोयला, सूर्य या फिर लकड़ी एवं जानवरों का गोबर। तो भारतीय जो गांव वगैरह हैं उसमें ऊर्जा का प्रचलित स्रोत कौन सा हो जाएगा? तो वह हो जाएगा लकड़ी एवं जानवरों का गोबर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है मृदा रहित कल्चर को कहते हैं। जो मृदा रहित कल्चर है उसे क्या कहा जाता है? ठीक है, बालू कल्चर, आर्टिकल्चर, एपीकल्चर या फिर वाटर कल्चर। तो मृदा रहित कल्चर को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एपीकल्चर। बिना मृदा के, बिना मृदा के कल्चर मतलब आ, कह सकते हैं खेती करना, बिना मृदा के खेती करना उसे क्या कहते हैं? एपीकल्चर कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है सामान्य मृदा का पीएच होता है। सामान्य मृदा का पीएच क्या होता है आपको बताना है। 4.5, 5.5, 8.4, 7.2। तो सामान्य मृदा का जो पीएच मान होता है वो क्या होता है? वो होता है 5.5। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो यहां पर हमने 53 क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है, सॉरी 57 क्वेश्चन, ठीक है, 57 क्वेश्चन जो हो जाती है हमारी पार्ट नंबर हो जाता है 6, ठीक है। पार्ट नंबर कौन सा होता है? 6। और इससे पहले पार्ट 5 मैंने डाल रखे हैं, नहीं देखे तो हमारे साइट पर जाकर देख लीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, या चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप भी देख सकते हो, ठीक है। तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो क्या करना है, लाइक करना है, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर देना जो कि आपके जो नोटिफिकेशन है वो आपके घर पहुंचे, ठीक है। तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, ठीक है। जय हिंद, जय भारत सभी के लिए।